Good morning class. Today we are going to continue with our section E question. Okay, so here you have to cut question number one and two. ये आपके जो क्वेश्चन है जो फिलहाल हमें नहीं करने क्वेश्चंस वो वाले हैं। तो फर्स्ट सेकंड अभी हमें यहाँ पे स्किप करने हैं। हम क्वेश्चन नंबर थर्ड से स्टार्ट करेंगे। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या दिया है पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेंगे। If the probability that any 50 year old person will die within a year is 0.01, find the probability that out of a group of five such person. Okay, जब भी से कंडीशन वाली चीजें आती है ना तो उसमें आपको पहले जो भी दिया है वो लिख लेना है साइड में। आपको एक्स यहाँ पे कुछ आपका अलग अलग आएगा, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, जितना ऊपर से इंफॉर्मेशन दी है यहाँ पे कंडीशन क्वेश्चन से, तो वो हमारा एक्स बाद में फाइंड करेंगे। पहले ऊपर क्या दिया हुआ है हम वो लिख लेंगे। ओके, तो स्टार्ट करेंगे हम। यहाँ पे क्या बोला है, फिफ्टी ईयर ओल्ड पर्सन, आपको दिया गया है कि उनकी die within a year probability क्या है उनकी जीरो पॉइंट जीरो वन, मतलब कि आपको यहाँ पे दिया है पी दिया हुआ है जीरो पॉइंट जीरो वन। अभी इसमें क्यू मिल जाएगा हमें वन माइनस पी, वो कितना हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट जीरो वन। ओके, और यहाँ पे कितना यहाँ पे ट्रायल किया गया है, देखो यहाँ पे कितने को यहाँ पे प्रोबेबिलिटी फाइंड की गई है, फाइव सच पर्सन, मतलब आपको एन दिया हुआ है फाइव, पी क्यू एन हमारे पास है। अब हम वन बाय वन एक्स क्या है वो फाइंड करेंगे। क्या बोला है, none of them will die within a year, मतलब किसी की भी डेथ नहीं हुई है। पांच है, इसमें से किसी की डेथ नहीं हुई है, मतलब हमारा पी क्या होगा, पी ऑफ जीरो। आया समझ में, मतलब किसी की डेथ नहीं हुई, मतलब क्या यहाँ पे क्या है, हमारी क्या आएगी प्रोबेबिलिटी जीरो, तो हमारा एक्स क्या होगा यहाँ पे जीरो, फाइंड करेंगे फॉर्मूला डाल के। Okay, so five C zero into P हमारा कितना है, वो है जीरो पॉइंट जीरो वन, सॉरी इसे हम सॉल्व नहीं किया हमने इसे, तो ये होगा one minus zero point zero one, तो ये आपका आएगा जीरो पॉइंट नाइन्टी नाइन। चलो पी हमारा जीरो पॉइंट जीरो वन है, ये जीरो हो जाएगा। क्यू हमारा कितना है zero point ninety nine, five minus zero five. Okay, तो ये सॉल्व हो जाएगा। फाइव सी जीरो मतलब कुछ नहीं वन, इसका भी जीरो मतलब कुछ नहीं वन। अब यहाँ पे ये नाइन्टी नाइन अपॉन हंड्रेड है ना, इस फ्रैक्शन डाल दिया उसे हमें फ्रैक्शन फॉर्म में। इसको आप फाइव टाइम करो तो आपका इसका वैल्यू डिवाइड करके तो भी चलेगा, डिवाइड करोगे तो भी चलेगा, ठीक है। तो ये कुछ आपका आएगा nine five one zero divided by two three four five, ओके, सो अब डिवाइड कर दोगे तो वैल्यू आपकी आ जाएगी zero point nine five zero nine nine. ये जो भी राउंड फिगर आपका इसका आएगा, कैसे भी आप लो, आपका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा zero point nine five one zero, ये आपका हो जाएगा फाइनल आंसर। आया समझ में? अब हमें सेकंड क्या पूछा है, हम सेकंड फाइंड कर लेंगे। सेकंड में क्या बोला है देखो, एटलीस्ट कम से कम one of them will die within a year, कम से कम एक की यहाँ पे डेथ होगी एक साल के अंदर, एक से ज्यादा होगी चलेगा बट एक से कम नहीं। मतलब कितने पर्सन है पूरे, फाइव है, तो एक से ज्यादा हो सकता है एक की डेथ हो तो पी ऑफ वन, हो सकता है दो की डेथ हो या तीन की डेथ हो या चार की डेथ हो या तो पांचों की डेथ हो जाए, हो सकता है ना। तो इसका मतलब आप क्या फाइंड करोगे, P of one, P of two, P of three, P of four, P of five. सबकी वैल्यू जो आएगी यही फॉर्मूला पुट करना है आपको, सबकी वैल्यू जो आएगी इसको प्लस करो और फाइंड कर लो आंसर। ये बहुत लॉन्ग कट हो जाएगा, एक शॉर्टकट भी इसके अंदर है। मतलब यहाँ पे डेथ होने के चांसेस कितने हैं पहले वो देख लो, zero one two three four five, ये चांसेस है डेथ होने की, ठीक है। इनको आप एड अप करो, मतलब जो भी आप इसको ऐड करके आपकी वैल्यू कितनी आती है वन ही आनी चाहिए। As per our probability value कितनी आती है पूरी उसकी, वन आती है, ठीक है। तो ये शॉर्टकट बता रही हूँ। आपके पास पी ऑफ जीरो है, हमने ऊपर फाइंड किया पी ऑफ जीरो है ना, हमें इसकी सारी वैल्यू फाइंड करनी है। अगर हम वन बाय वन फाइंड करते हैं फॉर्मूला में पुट करके तो भी वही आंसर आएगा, बस क्या होगा थोड़ा हमारा प्रोसीजर लेंदी हो जाएगा। तो शॉर्टकट के लिए क्या करेंगे हम, zero one two three four five हमारे पास है, तो जीरो की वैल्यू हमारे पास है, अगर हम वन में से ये वैल्यू निकाल देंगे तो जो वैल्यू किसकी बचेगी वो one two three four five, जो कि फाइंड करना है हमें। आया? अगर शॉर्टकट नहीं मालूम पड़ रहा तो आप इस वे से ही जाओ, कुछ रॉन्ग नहीं, आपको सिमिलर आंसर मिलेंगे। ओके, तो फिलहाल मैं ये शॉर्टकट ही यूज कर रही हूँ फॉर्मूला, मतलब आपको फाइंड जो करना है वैल्यू जो एक्स की है वो मोर देन और इक्वल टू वन फाइंड करनी है, मतलब one minus P of zero, one में से हमने जीरो निकाल देंगे तो पूरी जो वैल्यू मिलेगी किसकी होगी वो वन से लेके फाइव तक की होगी। तो one minus P of zero कितना है आपका, ऊपर कितना आया वो zero point nine five one zero, minus करो वैल्यू आएगा zero point zero four nine zero. आया समझ में किस वे से फाइंड करना है? Okay, now next question, question number four. The probability that a student studying in 12th standard of science stream will get admission to engineering branch is 0.3.
Five students are selected from the student who studied in this stream. Find probability of the event that number of student admitted in engineering branch is more than the number of students who did not get admission to the engineering branch. Question में क्या बोला गया है? देखो ट्वेल्थ के साइंस स्ट्रीम में यहाँ पे एडमिशन लेने बच्चे गए इंजीनियरिंग ब्रांच में। प्रोबेबिलिटी कितनी है यहाँ पे? 0.3। अब 0.3 हमारा पी है कि क्यू है, किसकी बात है ये? Will get admission. Okay, so he get admission कितना है वो, कितना दिया है आपको? 0.3। क्या बोला है? 5 स्टूडेंट आर सिलेक्टेड, मतलब आपको यहाँ पे एन भी है, एन दिया है, एन आपका क्या है यहाँ पे? 5। क्या बोला है आगे? फाइंड क्या करना है? Event the number of student admit engineering branch is more than, मतलब एडमिशन की ही बात हुई, will is more than the number of student who did not get admission to the engineering branch. Find क्या करना है आपको? यही कि एडमिशन ज़्यादा बच्चों का यहाँ पे हुआ है और ऊपर गेट एडमिशन का चांस दिया हुआ है 0.3, मतलब यहाँ पर क्या होगा? पी हो जाएगा। ठीक है, तो आपका क्यू क्या होगा? 1 माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री, ये आपका हो जाएगा 0.7। यहाँ तक क्लियर है आपको? ओके, सो अभी क्या करना है आगे देखो, आपका पी है, क्यू है, एन है। अब एक्स फाइंड करना है। क्वेश्चन ने बोला है कि प्रोबेबिलिटी क्या है, बोला है प्रोबेबिलिटी में यहाँ पे कि जो चांसेस है वो नॉट गेटिंग एडमिशन से ज्यादा, मतलब उसको उन लोगों को एडमिशन मिलने का चांसेस यहाँ पे ज्यादा है। तो वो हम कैसे फाइंड करेंगे? देखो यहाँ पे एडमिशन कितने को मिल रहा है, यहाँ पे 0.3 पॉसिबिलिटी है इनको मिलने की एडमिशन प्रोबेबिलिटी उसकी। ठीक है, कितने बच्चे हैं? 5। 5 का आप करो कितना आता है, ये आएगा आपका कुछ 1.5। तो राउंड फिगर लो, ये हो जाएगा 2। कितने बच्चे पूरे? 5। 5 में से probability of getting a student, यहाँ पे क्या बोला है क्वेश्चन में देखो, या फिर शॉर्टकट ले लो, कितने हैं पूरे यहाँ पे? 5 यहाँ पे ट्रायल्स यहाँ पे लिए गए हैं। ठीक है, यहाँ पे एडमिशन के चार कितने बच्चे यहाँ पे सिलेक्ट किए गए? 5। 5 में से बोले कि ज्यादा को मिलेगा एडमिशन और कम वाले को नहीं मिलेगा एडमिशन, मतलब कि चांसेस जो है कि ज्यादा है एडमिशन मिलने का। तो नंबर 1 2 3 4 5, तो मतलब ज्यादा तो हाफ होगा, या तो 3 को मिलेगी एडमिशन, या 4 को मिलेगी एडमिशन, या 5 को एडमिशन मिलेगी। क्या बोला है यहाँ पे, जो number of not getting admission वो कम है, चांसेस ज्यादा किसके है कि उसको एडमिशन यहाँ पे मिलेगा कॉलेज में। तो इस ज्यादा होने का चांस क्या होगा, आप 5 का आप हाफ कर भी लो आप, तो ये 2 से ज्यादा, तब 2.5 हाफ होता है, तो ज्यादा चांस क्या होगा, या 3 होगा या 4 होगा या 5 होगा। मतलब आपको फाइंड करना है पी ऑफ 3, P of four and P of five, इनको आपको लास्ट में एडअप करना है। ठीक है, तो हम वन बाय वन फाइंड करेंगे। पी ऑफ थ्री फॉर्मूला क्या है, N C X into P raise to X into Q raise to N minus X. तो एन कितना है हमारा यहाँ पे, एन फाइव है। सी एक्स पहले हम थ्री का फाइंड करेंगे, तो पी कितना है हमारा यहाँ पे, वो है zero point three, zero point seven, three, five minus three, two. Okay, solve कर लेंगे इसे अभी। फाइव से थ्री हमारा ये होगा टेन, इसे इंटू करो थ्री को, जीरो पॉइंट थ्री तो आपका कुछ हो जाएगा। उसको आप पहले कन्वर्ट कर दो फ्रैक्शन फॉर्म में, तो आपको क्या इजी हो जाए सॉल्व करने के लिए भी। ओके, तो ये सेवन बाई टेन कर दिया ऐसे मैंने भी, तो ये हो जाएगा थ्री का क्यूब करो कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, टेन का क्यूब करो आपका हो जाएगा ये थाउजेंड, सेवन का स्क्वायर करो फोर्टी नाइन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, और मल्टीप्लाई करो पूरा आपका आएगा one three two three zero divide by one one two three four five, five zero आएगा नीचे। चलो हमारा क्या आ गया, पी ऑफ थ्री फाइंड हो गया। अब हम सेम वे से पी ऑफ फोर भी फाइंड कर लेंगे, जहाँ पे हम क्या लेंगे, एक्स की जगह फोर लेंगे। तो ये भी हम फ्रैक्शन फॉर्म में ही रख रहे फिलहाल, क्योंकि एट लास्ट हमें यहाँ पे से एडअप भी करना है। ठीक है, अगर आप उसको पॉइंट में रखोगे तो भी चलेगा, एट द एंड प्लस करो आपका सेम ही आंसर आएगा। ओके, सो ये है हमारा फाइव, ये फोर हो जाएगा, five minus four one, solve कर लेंगे, फाइव सी फोर हमारा आएगा फाइव, थ्री को आप फोर टाइम करो आपका हो जाएगा एटी वन, टेन को फोर टाइम करोगे तो आपका आएगा टेन थाउजेंड, सेवन को करना है आपको यहाँ पे वन टाइम, तो सेवन बाई टेन ही आएगा। सॉल्व करो आपका वैल्यू आएगा two eight three five by one lakh. Okay, now same way से हम फाइव का फाइंड कर लेंगे, पी ऑफ फाइव, जहाँ पे एक्स की वैल्यू हम क्या लेंगे, फाइव लेंगे। ओके, सो ये आएगा आपका कितना हो जाएगा, five C five into P, P कितना है आपका three by ten, seven by ten, ये आएगा five, five minus five zero. Okay, so solve कर लो इसे आप, तो फाइव सी फाइव का वन ही हो जाएगा, थ्री को फाइव टाइम इंटू करो आपका वैल्यू आएगा टू फोर थ्री, टेन को फाइव टाइम इंटू करो तो आपका वन लाख हो जाएगा। ये कुछ नहीं है, कॉस जीरो है, इसे हम यहाँ पे लिखेंगे वन, इसका वैल्यू हमारा कितना आ गया two four three divided by one lakh. Okay, so अब हमारा लास्ट स्टेप क्या है, P of three, P of four और पी ऑफ फाइव को ऐड करना है। ओके, तो पी ऑफ थ्री हमारा कितना है, one three two three zero divided by one lakh plus two eight three five divide by one lakh plus two four three divide by one lakh. Okay, सबका यहाँ पे कॉमन है नीचे, तो एलसीएम वही हमारा होगा, वन लाख के नीचे आएगा। पूरा एडअप कर लो आप, तीनों को आप ऐड करोगे तो इसकी वैल्यू आपकी आ जाएगी one six three zero eight. या इस फॉर्म में रखो या ऐसे आप डिवाइड भी करो तो भी चलेगा, आपका वैल्यू आएगा zero point one six three one round figure. Okay, तो इस वे से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोला है? The probability that a bomb drop for from a plane over a bridge will hit the bridge is one by five. Two bomb are enough to destroy the bridge. If six bomb are dropped on the bridge, find probability that bridge will be destroyed. Question में क्या दिया है पहले हम वो लिख लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या दिया है हमें कि यहाँ पे बॉम्ब ड्रॉप किया है एक ब्रिज को यहाँ पे हिट करने के लिए, ठीक है। तो उसकी पॉसिबिलिटी कितनी है? वन बाय फाइव, मतलब हिट द ब्रिज। तो हम लिख लेंगे यहाँ पे हिट द ब्रिज, कितनी पॉसिबिलिटी उसकी वो वन बाय फाइव। ओके, तो ये हमारा पी है, क्यू है, वो लास्ट में देखेंगे। आगे क्या बोला है? Two bomb are enough to bridge the, to destroy the bridge. दो बॉम्ब काफी है ब्रिज को डिस्ट्रॉय करने के लिए, ठीक है। वो आगे देखिए क्या दिया है, if six bomb are dropped on the bridge, कितने बॉम्ब ड्रॉप किए यहाँ पे? सिक्स, तो हमें एन दिया हुआ है सिक्स। क्या बोला है? Find the probability that the bridge will be destroy. Find करने क्या बोला है कि ब्रिज, ब्रिज यहाँ पे डिस्ट्रॉय, ऊपर क्या दिया हुआ है? हिट द ब्रिज, मतलब कि वो डिस्ट्रॉय की बात ही हुई, तो ये हमारा क्या है? पी, तो क्यू हमारा फाइंड हो जाएगा, क्या है? One minus one by five कितना आएगा? वो आपका हो जाएगा फोर बाय फाइव। चलो पी आ गया, क्यू आ गया, एन हमारे पास है। अब एक्स का क्या बोला है? फाइंड हमें यहाँ पे क्या करना है, क्या बोला है? टू बॉम्ब आर इनफ, मतलब दो इनफ है ब्रिज को डिस्ट्रॉय करने के लिए। तो पॉसिबिलिटी क्या है कि छह बॉम्ब यहाँ पे ड्रॉप किया गया, अगर उन्होंने एक बॉम्ब भी नहीं फेंका होता तो तो ब्रिज नहीं जाती, अगर एक बॉम्ब फेंका होता तो ब्रिज नहीं जाती, दो बॉम्ब फेंका तो ब्रिज डिस्ट्रॉय हो सकती है, बोला है दो काफी है। तीन डाला बॉम्ब, आप यहाँ पे छह यहाँ पे ट्राई किया गया ना, छह बॉम्ब ड्रॉप किए गए, तो दो या तो दो डालेंगे या थ्री या फोर या फाइव या सिक्स। अगर हम इतने बॉम्ब ड्रॉप करेंगे तो मतलब वो ब्रिज डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो फाइंड करने क्या बोला है आपको, या तो वो दो बॉम्ब ड्रॉप करेगा या तीन या चार या पाँच या फिर छह बॉम्ब डिस्ट्रॉय आप उसे ड्रॉप करेगा टू डिस्ट्रॉय अ ब्रिज। तो मतलब हमें two three four five six का यहाँ पे फाइंड करना है, फिर जो वैल्यू आएगी उसको आपको एड अप करना है। ओके, तो यहाँ भी हम एक शॉर्टकट यूज कर सकते हैं।
पॉसिबिलिटी कितनी है? या तो zero one two three four five six हमें यहाँ पे टू से लेके सिक्स तक फाइंड करना है। ठीक है, हमें पता है पूरे की वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। तो उसके बदले अगर हम सिर्फ जीरो और वन का ही फाइंड कर ले और वन से वैल्यू निकाल दे, मिल जाएगा इजीली। शॉर्टकट है, अगर आपको समझ में नहीं आया तो वन बाय वन एक्स की जगह टू लो एक बार, एक बार थ्री लो, एक बार फोर, जो वैल्यू सबका आएगा ना उनको एडअप करो, आपका आंसर आ जाएगा। बट ये शॉर्टकट कि आपके पास यहाँ पे जीरो और वन का फाइंड कर लो खाली, तो आप वन से वो निकाल दोगे तो आपका पूरा ये आंसर मिल जाएगा ना। तो हम फिलहाल वही करेंगे, पहले हम फाइंड कर लेंगे पी ऑफ जीरो। तो हमारा फॉर्मूला क्या है, N C X P raise to X Q raise to N minus X. तो हमारा एन कितना है यहाँ पे, एन है सिक्स सी जीरो, पी कितना है हमारा, वो है वन बाय फाइव, क्यू है हमारा फोर बाय फाइव, ये आएगा जीरो, ये आपका होगा सिक्स। इसको सॉल्व करो, इसकी आपकी वैल्यू आ जाएगी four zero nine six divided by one five six two five. Clear है। नेक्स्ट सेम पी वन फाइंड कर लेंगे हम। इसका क्या आएगा सिक्स सी वन, पी कितना है हमारा वन बाय फाइव, क्यू कितना है फोर बाय फाइव, ये one six minus one five. Okay, solve करो पूरे को, आपकी इसकी वैल्यू आ जाएगी six one four four upon one five six two five. तो हमारा फॉर्मूला क्या था फाइंड करने का, यहाँ पे पी ऑफ एक्स फाइंड करने का, कि वन में से हम क्या करेंगे पी ऑफ जीरो और पी ऑफ वन को माइनस कर देंगे। ये था ना हमारा कुछ हमारा शॉर्टकट मेथड। तो हम क्या करेंगे, पहले पी ऑफ जीरो और पी ऑफ वन को आप यहाँ पे से आप ऐड कर लोगे। ओके, तो उसको ऐड करोगे तो आपकी वैल्यूज की आ जाएगी one zero two four zero upon one five six two five. Minus कर दो, इसका एलसीएम निकालो, आपका वैल्यू आएगा five three eight five divide by one five six two five. Fraction form में अगर आप डिवाइड भी कर देते हो इसे तो आपका वैल्यू कुछ आएगा zero point three four six four. आया समझ में कैसे फाइंड किया हमने ये question. Now next question, that is question number six. मैं क्या बोला है, देखो ये आपको करना है, सिर्फ बताऊंगी करना क्या है, इसमें आपको खुद ही सॉल्व करना है। Normally forty percent student fail in one examination. Find probability that at least four student in a group of six student pass in examination. Okay, तो इसमें क्या बोला है क्वेश्चन में, क्या बोला है, फोर्टी परसेंट बच्चे यहाँ पे क्या फेल है, फोर्टी परसेंट फेल है।
तो इसे हम लिख लेंगे फोर्टी अपॉन हंड्रेड होता है ये, कट होगा, इसे आप लिखो कहाँ तक कट करना है आपको, आपका चलेगा कैसा कट करना है, तो रिड्यूस करो टू ज़ा फाइव ज़ा, ये आपका हो गया टू बाय फाइव। अब ये पी है कि क्यू है हमें मालूम पड़ेगा लास्ट में। फाइंड में क्या बोला है यहाँ पे, फाइंड करो कि बच्चे पास, बट ये दिया है फेल का, मतलब ये पी नहीं है, ये आपका क्या है क्यू। आया समझ में? तो पी क्या होगा, इसका माइनस कर दो, one minus two by five, ये होगा थ्री बाय फाइव। पी है क्यू है, क्या बोला है यहाँ पे, at least four student in a group of six student, कम से कम चार स्टूडेंट यहाँ पे पास हो, यहाँ पे होने चाहिए, ठीक है। तो क-, कितने हैं पूरे बच्चे यहाँ पे, सिक्स, तो हमारा एन यहाँ पे कितना होगा, सिक्स। चलो पी है क्यू है एन है हमारे पास, तो अब यहाँ पे हमें एक्स में क्या बोला है कि एटलीस्ट, क्या बोला है यहाँ पे आपको, एटलीस्ट कितने, कितने बच्चे पास होने चाहिए, फोर, ज्यादा हो गए चलेगा, तो मतलब आपको फाइंड करना है P of four, P of five, P of six. आया समझ में? कैसा एटलीस्ट फोर था, इसके लिए हम यहाँ पे कम से कम फोर बच्चे पास होना चाहिए, ज्यादा होगी चलेगा। सेंटेंस का मतलब ये निकलता है। तो हमें P of four, five of six को फाइंड करना है फॉर्मूला पुट करके, एट लास्ट तीनों को आप एड अप करो। Okay, now next question, that is question number seven. There are three red box, sorry red and four white ball in a box. Four balls are selected at random with replacement from the box. Find probability of event of getting. Okay, तो पहले यहाँ पे इवेंट वाली बात हो गई, तो क्या दिया है पहले वो लिख लेंगे हम। क्वेश्चन में कितने बोला गया, बोला गया है सेवन बॉल से, उसमें से थ्री रेड है और फोर वाइट बॉल है। ओके ओके, सो क्वेश्चन में क्या दिया है देखो कि यहाँ पे टोटल सेवन बॉल है, ठीक है, इसमें से थ्री रेड बॉल है और फोर वाइट बॉल्स है। तो प्रोबेबिलिटी जो फाइंड करने की है वाइट बॉल वो कितनी है, फोर आउट ऑफ सेवन। तो हमारा क्यू क्या हो जाएगा, क्यू मिल जाएगा one by four by seven, वो कितना हो जाएगा आपका थ्री बाई सेवन। चलो पी और क्यू मिल गया, और यहाँ पे कितने सिलेक्ट किए गए, फोर बॉल सिलेक्ट किए गए ना यहाँ पे, तो हमारा एन कितना है फोर। तो पी हमारे पास है, क्यू है, एन। तो पहले वाले में क्या बोला है, getting a two red and two white ball. हम यहाँ पे क्या फाइंड कर रहे हैं, वाइट बॉल का, तो हम सिर्फ वाइट बॉल देखेंगे, मतलब टू वाइट बॉल। तो हम यहाँ पे क्या लेंगे, पी ऑफ टू फाइंड करेंगे। हमें एक्स लेना है टू, पी है हमारे पास, क्यू है, एन है, आ जाएगा पहला। सेकंड में क्या बोला है देखो, ऑल फोर वाइट बॉल्स, मतलब कि चारों के चार वाइट बॉल्स है। तो आपका दूसरा क्या फाइंड करना है आपको, पी ऑफ फोर फाइंड करना है, ठीक है। वही फॉर्मूला है, वही सब कुछ है।
आएगा, प्रैक्टिस करो, नहीं आया तो मुझे पूछो आप। इसके सेक्शन ई हमारा यहाँ पे एंड अप हो गया। एफ में आपका फर्स्ट कट है। सेकंड क्वेश्चन देखो एक बार क्या बोला गया है। It is known that 50% of students studying in 10th standard have a habit of eating chocolate. To examine the information, 1024 investigators are appointed. Every investigator randomly selected 10 students from the population of such student and examined them for the habit of eating chocolate. Find the expected number of investigators who inform the less than 30% of the student have habit of eating chocolate. Okay, 50% of students studying in 10th उनको हैबिट है चॉकलेट खाने की, मतलब यहाँ पे पी और क्यू जो भी होगा वो हाफ हाफ हो जाएगा। 50% बोला गया है तो हम एग्जामिन यहाँ पे कैसे करेंगे कि वो पी है कि क्यू है, दोनों सेम ही है, तो ये आपका क्या आ जाएगा, one by two, one by two आ जाएगा। चलो पी और क्यू हमें मिल गया यहाँ से। अब आगे क्या बोला है, कितना सिलेक्ट किया है बच्चे को यहाँ पे, नौ बच्चे, सॉरी टेन बच्चे को सिलेक्ट किया गया है। ओके, अब एक्स में क्या बोला है देखो, ये फाइंड करना है हमें यहाँ पे कि इन्वेस्टिगेटर ने बताया, ये बताया कि लेस देन 30% बच्चे को हैबिट है चॉकलेट खाने की। 30% कितने बच्चे हैं पूरे, 10, 10 का 30% निकालो तो कितना होता है वो 3 होगा। मतलब 3 से कम बच्चों को हैबिट है चॉकलेट खाने की, तो 3 से कम या तो होगा वो एक को भी नहीं, 0 या 1 या फिर 2, मतलब फाइंड करना है आपको 0 1 2, एट लास्ट आप तीनों को एडअप करो, आपका आंसर आ जाएगा। आया समझ में?